दुर्ग जिले के उताई में समाज रत्न दाव उत्तम साव पूर्ण समरं समारों में हिस्सा लेने चतिस गड़ के मुख्य मंतरी भुपेश बगेल पहुँचे थे। इस दोरान उन्होंने कई विकास कारियों की सौगाते भी दी। इनमें मोरिट टैंक के जिर्नोधार की बड़ी घोशना शामिल है। चार करोड रुपे की लागत से होने वाले इस जिर्नोधार कारे से अब 240 हेक्टेयर खेतों तक पानी पहुच पाएगा। साथी टैंक के जिर्नोधार से पेजल आपूर्ती की छमता में भी विस्तार होगा स्वास्त की शेत्र में बहतरीन इंफ्रस्ट्रक्चर देने उतई के अस्पताल में छमता विस्तार किया चाएगा। इनमें 10 ऑक्सिजन बैड होंगे। उतई नगर में 2 करोड रुपे की लागत से पालिका बजार बनेगा। इसके बनने से नागरिकों एवं व्यवसायों क सुविधा हो सकेगी। नगर के पुराने शितला तालाब का जिर्नोधार एवं सौंदरी करण भी होगा। इसके लिए भी 75 लाख रुपे देने की घोशना मुख्यमंत्री ने की। इसके साथ ही जिला साहु समाज के भवन के लिए 40 लाख रुपे एवं 3 एकड जमीन देने की घोशना भी मुख्यमंत्री ने की। उतई में भी स्वामी आत्मनंद इंग्लिश मेडियम स्कूल की सुविधा हो की। इस मौके पर ग्रेह एवं PWD मंत्री ताम्रधवस साहु भी उपस्थे थे। इस उसर पर मुख्यमंत्री ने साहु समाज के विभूतियों का खोले। साहु समाज जिस तरह से आगे बढ़ रहा है इसके पीछे समाज की सिक्षा को बढ़ावा देने की प्रकर सोच है। स्वामी आत्मनंद English Medium School और स्वामी आत्मनंद Hindi School के माध्यम से सिक्षा की बहतरीन सुविधा उपलब्ध कराने का निर्ने लिया। साथ ही कहा कि हमने निर्ने लिया है कि जो भी अंग्रेजी के रास्ते आगे बढ़ना चाहे उसे किसी भी तरहा की बाधा ना पहुँचे। नस्दीक में ही गुणवक्ता पूर्ण स्कूल मिल जाए। इसके लिए पूरे प्रदेश भर में 177 स्वामी आत्मनंद English Medium School आरम किये गए हैं। समाज के शिक्षा और स्वास के लेकर पुरूतियों के लेकर जोनों ने जो युगदान दिया। मिश्यत उसे और और श्मर्णी हैं और उसको जितनी उसके पसंसा की जाएक काम है। बहुत बड़ा युगदान उत्तम सावजी कर रहा है।